इत्तर परदेश के शहाजापूर में लोच छात्रा के रेप मामले में आरोपी चिन्मिया नंद को गिरफ़तार कर जेल भेज दिया गया है शुकरवार को S.I.T. ने चिन्मिया नंद को गिरफ़तार किया है इसके बाद कोट ने उन्हें 14 दिन के नियाई खिरासत में चेल भीज़ दिया है डीजी पी ओपी सिंग ने कहा कि स्वामी चिन्मिया नंद को उनके आशनम से गिरफतार किया गया है महीं SIT टीम ने गिरफतार कर मेडिकल कराया है तीन और लोगों को गिरफतार किया गया है रंगदारी मामने के आरोप में तीन लोग गिरफतार किये गए है स्वामी चिन्मिया नंद से रंगदारी मांगने वाले तीन लोग गिरफतार किये गए है कोट ने चिन्मय नंद को 14 दिन की न्याई खिरासत में स्वामी को भेजा है DGP ने कहा कि गिरफतारी में देरी नहीं हुई वीडियो फोरें सिंग जांच के लिए भेजे गए थे जांच के बाद आरूपियो के गिरफतारी की गई आज सुबह उनको आश्रम से गिरफतार किया गया है स्वामी चिन्मयानंद को और हमारी SIT की टीम ने उनको गिरफतार करके उनका मेडिकल कराया कोट में प्रोड्यूस किया गया और उनको जेल बेजा गया है उनको 14 दिन का जुडिशन रिमांड में बेजा गया है और साथ ही साथ हम लोगोंने तीन और अभियुक्तों को गिरफतार किया है उन्हें भी कोर्ट में प्रोड्यूस किया जा रहा है वो तीनों एक्स्टॉर्शन के मामले में गिरफतार किया गया है जिनोंने एक्स्टॉर्शन लेने की कोशिस की स्वामी चिन्मियानन्द का और स्वामी चिन्मियानन्द को बलादकार के मामले में गिरफ़तार किया गया। करांति हमने इस्वामी चिन्मियानन्द को और इन तीनों बेक्तियों को गिरफ़तार किया। ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद